bihar में शराबबंदी कानून लागू है और इस शराबबंदी कानून को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar की आलोचना लगातार हो रही है। लेकिन अब मुख्यमंत्री nitish kumar ने शराबबंदी कानून को लेकर एक नया या फिर कहा जाए एक बड़ा फैसला लिया है। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar सरकार ने bihar में शराबबंदी कर दी है और bihar में लगातार आए दिन शराब की खबरें भी सामने आती रहती है। एक तरफ नशा मुक्ति वाले दिन मुख्यमंत्री nitish kumar ने ये बात कही कि अब bihar के अलग-अलग जिलों में जाकर, घर में जाकर लोगों से पूछा जाएगा कि आप शराबबंदी कानून से खुश हैं या नहीं। वहीं अब आपको बताते चलें कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने शराबबंदी को लेकर एक बड़ा फैसला भी ले लिया है। bihar में जातीय गणना की तर्ज पर अब शराबबंदी को लेकर भी घर-घर सर्वेक्षण होगा। मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा रविवार को इसकी घोषणा के बाद अब निषेध उत्पाद और पंजीकरण विभाग तैयारियों में जुट गई है। माना जा रहा है कि दिसंबर के मध्य में ये सर्वेक्षण राज्य भर में शुरू कर दिया जाएगा, जहां एक तरफ सरकार ये जानने की कोशिश करेगी कि कितने लोग शराबबंदी के पक्ष में हैं और कितने लोग इसके विरोध में हैं। निषेध उत्पाद और पंजीकरण विभाग के वरिष्ठ अधिकारी ने नाम नहीं छपाने की शर्त पर कहा है कि सर्वेक्षण के तौर पर तरीकों पर काम करने के लिए उत्पाद शुल्क और अन्य विभाग के विभिन्न स्तरों पर चर्चाएं की जाएंगी। Survey के कुछ एजेंसियों को शामिल होना होगा और इसके जल्द ही अंतिम रूप दिया जाएगा। सर्वेक्षण स्थानीय रूप से दिसंबर के मध्य से शुरू होने की संभावना बताई जा रही है। एक अन्य अधिकारी ने कहा है कि जब Survey के लिए एक प्रश्नावली को अंतिम रूप दिया जाएगा, इसमें लोगों के प्रतिक्रिया ली जा लोगों से प्रतिक्रिया ली जाएगी, क्या वे शराबबंदी के समर्थन में हैं या नहीं। साल 2023 की शुरुआत में bihar ग्रामीण जीविका के सहयोग से चाणक्य लॉ यूनिवर्सिटी द्वारा शराबबंदी के प्रभाव पर एक Survey किया गया था। ये Survey राज्य के सभी जिलों में 534 ब्लॉकों के 3300 गांवों में किया गया था, जिसमें दस लाख बाईस हजार चार सौ सड़सठ लोगों को शामिल किया गया था। Survey के दौरान पता चला कि एक दशमलव आठ दो करोड़ लोगों ने शराब पीना छोड़ दिया है। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री nitish kumar इस उद्देश्य से चल रहे हैं कि bihar को नशा मुक्त करना है, bihar में शराबबंदी कानून को आगे भी रखना है, तो वहीं दूसरी तरफ अब इसको लेकर वो Survey भी कराने वाले हैं। जब से bihar में जातीय आधारित गणना करवाई गई है, जातीय Survey कराई गई है, तब से लगातार कई चीजों में चीजों में बदलाव हुई है और अब वही शराब को लेकर भी मुख्यमंत्री nitish kumar ने बड़ा फैसला लिया है और कहा है कि आने वाले दिनों में इसका भी Survey कराया जाएगा। सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि दिसंबर मध्य में, यानी कि आधे दिसंबर के बाद ये Survey शुरू कर दिया जाएगा और इसमें देखा जाएगा कि कितने लोग शराबबंदी के खिलाफ हैं और कितने लोग शराबबंदी के साथ हैं।